हेलो दोस्तों, मैं हूँ सीमा जैन ASTRO KNOWLEDGE चैनल से। दोस्तों, पिछले वीडियोस में हमने अंग्रेजी के ए से लेकर जेड अल्फ़ाबेट तक के नामाक्षर अनुसार लोगों के व्यक्तित्व और स्वभाव के बारे में जानकारी प्राप्त की। आइए हम अपनी नेम न्यूमरोलॉजी के अध्ययन को आगे बढ़ाएँ। आज हम जानेंगे कि हिंदी वर्णमाला के अ से लेकर ज्ञ तक के अक्षर से यदि व्यक्ति का नाम शुरू हो तो वह किस वर्ग में आएगा और इसके साथ ही वर्ग मित्रता और वर्ग शत्रुता के बारे में भी हम जानकारी प्राप्त करेंगे। ज्योतिष के अनुसार अ से लेकर ज्ञ तक के अक्षरों को आठ वर्गों में विभाजित किया गया है। अ से लेकर अ तक जितने भी स्वर हैं, जैसे कि अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, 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 ऐ, ओ, औ, अंग, अह, इन सभी स्वरों को गरुड़ वर्ग के अंदर रखा गया है और ये अ वर्ग कहलाता है। दूसरा वर्ग है क वर्ग, जिसके अंतर्गत अक्षर आते हैं क, ख, ग, घ, ञ, ये बिलाव वर्ग के अंतर्गत आता है। उसके बाद तीसरा वर्ग च वर्ग कहलाता है, जिसके अंतर्गत अक्षर आते हैं च, छ, ज, झ, ञ, ये सिंह वर्ग कहलाता है। उसके बाद चौथा वर्ग ट वर्ग कहलाता है, जिसके अंतर्गत अक्षर आते हैं ट, ठ, ड, ढ, ण, ये कुत्ता वर्ग कहलाता है। इसके बाद पांचवा वर्ग है त, थ, द, ध, न, और ये कहलाता है त वर्ग, और इसके स्वामी हैं सर्प, इसलिए इसे सर्प वर्ग भी कहा जाता है। छठा प वर्ग है, जिसके अंतर्गत अक्षर आते हैं प, फ, ब, भ, म, ये चूहा वर्ग कहलाता है। इसके बाद सातवां वर्ग है य वर्ग, जिसमें अक्षर आते हैं य, व, र, ल, यह हिरण वर्ग के अंतर्गत आता है। अंतिम जो कि आठवां वर्ग है वो है स वर्ग, इसमें अक्षर आते हैं स, श, क्ष, ह, और यह भेड़ वर्ग कहलाता है। अब ये जो आठ वर्ग हैं, इनमें परस्पर आपस में मित्रता और शत्रुता होती है। तो सबसे पहला जो वर्ग है गरुड़ वर्ग, उसकी अपने से पाँचवें वर्ग से शत्रुता होती है। जैसे कि गरुड़ वर्ग की शत्रुता जो है वो सर्प वर्ग से होती है। इसी प्रकार प्रत्येक वर्ग अपने से पाँचवें वर्ग से शत्रुता रखता है। जैसे कि बिलाव की शत्रुता होती है चूहा वर्ग से, सिंह वर्ग की शत्रुता होती है हिरण वर्ग से, और कुत्ता वर्ग की शत्रुता होती है भेड़ वर्ग से।
इसी प्रकार प्रत्येक वर्ग अपने से चौथे वर्ग का मित्र होता है, जैसे कि गरुड़ वर्ग का मित्र है कुत्ता वर्ग, बिलाव वर्ग का मित्र है सर्प वर्ग, सिंह वर्ग का मित्र है चूहा वर्ग, कुत्ता वर्ग का मित्र है हिरण वर्ग और सर्प वर्ग का मित्र है भेड़ वर्ग। यानी अलग अलग जो वर्ग हैं, उनके जो अंतर्गत अक्षर आते हैं, उनकी उनसे संबंधित वर्गों से शत्रुता या मित्रता होती है। प्रत्येक वर्ग अपने से दूसरे वर्ग तथा तीसरे वर्ग से सम रहता है, यानी कि इन वर्गों से न उनकी शत्रुता होती है और न ही मित्रता। दोस्तों, मुख्य रूप से वर्ग विचार वर वधु के मेलापक के लिए या मालिक और नौकर के मेलापक के लिए या फिर आप जिस नगर में रहते हैं और आपका जो नाम है उससे मिलान करने के लिए किया जाता है। लेकिन वर्तमान समय में ये वर्ग जानकर आप अपने जीवन में स्वयं अनुभव करने का प्रयास करें कि कौन से वर्ग के लोग आपके मित्र हैं और कौन से वर्ग के लोगों से आपकी बनती नहीं है। इस प्रकार का अनुभव आपको आगे आने वाले जीवन में सफलता का मार्गदर्शन भी दे सकता है और आपके जीवन में आने वाली समस्याओं का हल भी निकाल सकता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी हिंदी नाम के प्रथम अक्षर अनुसार वर्गों के बारे में। आशा है आपको ये जानकारी पसंद आ रही होगी। Please like, share and subscribe my.